Hello guys, welcome back to our YouTube channel तो आज हम लेके आएं आपको डबल स्टोरी 5PH के दिखाने ये इसका location रहेगा sunny enclave और इसका size रहेगा 200 square yard और dimension रहेगा 30 by 60 तो ये रहा ये घर का front television अगर आप देखेगे तो काफी elegant architecture है साथ में top notch amenities भी मिलेगा आपको तो एंटर करते ही यहाँ पे strong iron से बनाएवा हुआ gate मिलेगा आपको और यहाँ पे मिलेगा बड़िया parking space जहाँ पे आप four wheeler easily park कर सकते हो और इस side को अगर जाएंगे तो यहाँ पे है two wheeler का parking area और साथ में underground water tank भी आपको मिल रहे है तो यहाँ से आके हम enter करते है यह रहा इसका main entry एंटर करते ही यहाँ पे living area रहेगा आपका यहाँ पे easily आपको five-seater dining table रख सकते हो और हमने partition किया हुआ है अपना privacy के लिए यहाँ पे अपना sofa वगेरा आप प्लेस कर सकते हो यहाँ से ventilation के लिए windows भी मिल रहे है और साथ में दो shelves मिल रहे है आपको सामान रखने के लिए और उपर down ceiling का provision भी दिया है हमने और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे हमने wooden shelf प्रोवाइड किया हुआ है साथ में lights भी दिख रहे हैं आपको और यहाँ पे आएगा आपका LCD पैनल उसके साथ ही चलते हैं इसका kitchen एरिया में तो यह रहेगा आपका you save modular kitchen प्रॉपर कैबिनेट के साथ मिल रहे हैं आपको साथ में चिमनी का प्रोविजन भी हम दे रहे हैं अभी चलते हैं पूजा एरिया में यहाँ पे हमने अपना पूजा के लिए प्रोविजन दिया हुआ है तो चले हम अभी चलते हैं first bedroom के तरह तो यह रहेगा आपका first bedroom हमने यहाँ पे वाल पेपर प्रोवाइड किया है साथ में cupboards यह रहेगा आपका cupboard और उपर से down ceiling और सामने हैं आपका LCD panel साथ में आपको मिलेगा attached washroom तो यह रहेगा आपका attached window ventilation के लिए तो चले हम second bedroom के और चले तो यह रहेगा आपका second bedroom यहाँ पे भी हमने वाल पेपर का work किया हुआ है और साथ में आपको मिल रहे हैं cupboards sliding boards के साथ और यहाँ पे रहेगा आपका dressing table with mirror और सामने से LCD panel और यह रहेगा आपका washing area और साथ में attached washroom तो चले गाइस हम अभी first floor की तरह चलते हैं तो यहाँ से आके आपको दिखेगे stairs यहाँ से जाके हम first floor की तरह जाते हैं तो ऊपर आते ही यहाँ पे रहेगा आपका balcony, steel railings हमने provide किया है तो यहाँ से चलते हैं, enter करते हैं हमारे गर के तो यह रहेगा आपका living area यहाँ पे आप अपना sofa रख सकते हो इसका size रहेगा 12 by 12 और यह रहा आपका L-shaped modular kitchen यहाँ पे proper cabinets और chimney's का provision भी हम दे रहे हैं और साथ में आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना fridge और dining table का provision हम दे रहे हैं और उपर से down ceiling भी दे रहे हैं हम तो चलते हमारे first bedroom के और तो यह रहा हमारा first bedroom यहाँ पे हमने ज्यादा तक wooden touch किया है और सामने से LCD panel और यहाँ आके आपका cupboard रहेगा और साथ में attached washroom भी तो चले हम second bedroom के और चलते हैं तो यह रहा आपका second bedroom काफी spacious है और सातने हमने वालपेपर भी रखा है और यह रहा आपका cupboard और यहाँ आपका dressing table with mirror मिलेगा सामने से LCD panel और यहाँ से आपका washing area और windows ventilation के लिए तो चलते हैं third bedroom की तरह तो एंटर करते ही आपको दिखेगा एक spacious room यहाँ पर हमने वालपेपर लगाया हुआ है साथ में बड़ा cupboards यहाँ पर दे रहे हम और यहाँ पर रहेगा आपका dressing table with mirror और सामने ही LCD पैनल और साथ में यहाँ पर आपका attached washroom रहेगा और यहाँ से windows ventilation के लिए तो यह था हमारा double story 5BHK का घर जो रहेगा मोहाली के अंदर sunny enclave में इसका price रहेगा 1.85 लाग्स और इसका size रहेगा 200 square yard अगर अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक subscribe और अपने दोस्तों के साथ share करिए और नीचे दिया हुआ नंबर में और details के लिए जरूर कॉल करिए थैंक्यू झाल झाल